हेलो एवरीवन, स्वागत है आप exam practice with satish में। तो CTET PEDAGOGY सीरीज का ये तीसरा वीडियो है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और ये वीडियो सिर्फ आपके PEDAGOGY CTET के लिए ही नहीं, साथ ही साथ आपके जो बिहार टेट की एग्जाम जो होने वाली है, बम्पर भर्ती है, आपने रिसेंटली सुना होगा, और इसके साथ साथ यूपी टेट और एमपी टेट, इन सारे एग्जामों के लिए ये जो PEDAGOGY है आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आज की वीडियो का पहला प्रश्न ये है, एन इफेक्टिव टीचर किसे बोलेंगे? ये छात्रों को प्रश्न पूछने की अनुमति देता है, allow student to ask question, बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। समय के भीतर पाठ्यक्रम को पूरा करता है, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ये भी ठीक है। एक, विभिन्न प्रकार के अधिगम अनुभव प्रदान करता है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि लर्निंग एक्सपीरियंस उसे प्रोवाइड करता है। अलग-अलग तरीके की टेक्नोलॉजी या फिर, जो टीचिंग मेथड है वो अपनाता है क्लास में पढ़ाने के लिए, तो ये ज़्यादा ज़रूरी है। एक इफेक्टिव टीचर कहलाएगा। ऑप्शन थ्री ही कनेक्ट रहेगा और करेक्ट रहेगा। आगे अनुपस्थित छात्रों को सबको समझाता है, तो ये भी ठीक है, लेकिन सबसे जो, अ, इम्पोर्टेंट या फिर सबसे जो, अ, कंक्रीट जो इस प्रश्न का उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, जो कि इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। हाँ, अगला प्रश्न है, जानकारी के निम्नलिखित दो सेटों में से जीन पियाजे द्वारा दिए गए संज्ञानात्मक विकास के चरणों का उल्लेख जो है संज्ञानात्मक विशेषताओं को निर्दिष्ट करते हैं। अब ये थोड़ा दो पेज में है तो थोड़ा, अ, मैनेज करिएगा। आपने इस, अ, जीन पियाजे की चार संज्ञानात्मक अवस्थाएँ पढ़ी होंगी, जो कि आपकी संवेदी प्रेरक अवस्था zero to T two years रहती है, सेंसरी मोटर स्टेज। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात साल रहती है, सात से फिर ग्यारह साल और बारह से आपकी अठारह साल। ये इस तरह की, अ, अवस्थाएँ, चार अवस्थाओं को बताया है जीन पियाजे ने। तो इन अवस्थाओं की विशेषता क्या होती है? तो संवेदी प्रेरक अवस्था में क्या होता है कि बच्चा होता है वस्तु स्थायित्व तो सीखता है, तो थ्री नंबर का हो जाएगा। इसका मतलब ये जो, अ, सेंसरी मोटर स्टेज है, पहली अवस्था है, जब दो साल का बच्चा होता है तो क्या सीखता है? ऑब्जेक्ट परमानेंस। दूसरी जो अवस्था है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, दो से सात साल का बच्चा, आप समझते होंगे सात साल का मतलब वन या टू तक जब पहुँचता है तो वो क्या करता है? परिकल्पना निर्माण करता है, सकर्मक तर्क करता है, प्रतिवर्ती अवधारणा करता है, एकत्र किए गए। तो इसका जो सही उत्तर है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वह है प्रतिवर्ती अवधारणा, या फिर फोर्थ नंबर पर आप देख सकते हो रिवर्सिबिलिटी कॉन्सेप्ट जो है एक दूसरे तरीके से, या इसका मतलब सोचना शुरू कर देता है वह प्रतिवर्ती अवधारणा है। तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक, या फिर आप कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज कह सकते हैं। जब बच्चा सात से ग्यारह साल का होता है, ग्यारह साल का मतलब आप समझ सकते हो कि जब वो बच्चा फिफ्थ क्लास तक पहुँचता है तो क्या होता है, एकत्र किए गए प्रमाणों के साथ विषय पर, अ, बहस करना, मतलब वो जो है किसी टॉपिक पर बात कर सकता है जो, अ, उसने एकत्र किए हैं एविडेंस के आधार पर, और जो अमूर्त या फिर औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं, उसमें ये क्या कर सकता है, परिकल्पना निर्माण, परिकल्पना परीक्षण, मीन्स उन चीज़ों को भी वो सोच सकता है, जो कहता है अमूर्त चिंतन जो कहलाता है, उनके बारे में भी hypothesis making and hypothesis testing, इनके बारे में भी वो सोच सकता है और काम कर सकता है। तो ये उत्तर आपका सही हो जाएगा। ये जो ऑप्शन कुछ भी हो लेकिन आपका यदि कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप लगा सकते हैं सही उत्तर। और इसके लिए सही क्या होगा, ए का आपका थ्री है, बी का आपका फोर है, ए का थ्री देख सकते हैं और बी का फोर है, जो तो इसमें ऑप्शन सही शायद नहीं रखे हैं, एडिट हो गए हैं, लेकिन आपके जो आंसर यही रहेंगे जो मैंने अभी बताए हैं। आगे देखते हैं, सामाजिक विकास अनिवार्य रूप से किसका एक विषय है, यहाँ पर एक डैश है, तो social development is essentially a matter of, तो सामाजिक कौशल का विकास है, या व्यवस्था की मांगों के अनुपालन है, सामाजिक सुरक्षा है, या फिर सामाजिक व्यवस्था के साथ किसी उद्देश्यों का इंटीग्रेशन। तो बिल्कुल यही शुरू सही उत्तर हो जाएगा, integration of one's purpose with those of the social order. तो सामाजिक विकास यही है, जब आप किसी समाज में रहते हैं तो जो कई लोग जब एक जैसा सोचते हैं तो वो कहलाता है उस समाज का उद्देश्य, और वही वहाँ के लोग मिलकर के तय करते हैं कि उन्हें कैसा समाज है। तो बिल्कुल सामाजिक विकास का यही मतलब हो गया कि किसी सामाजिक व्यवस्था के साथ किसी उद्देश्यों के एकीकरण, मतलब एक समाज के लोग जो हैं वो लगभग एक जैसा सोचेंगे तभी वो समाज का डेवलपमेंट हो पाएगा। तो ये जो है ये समाज विकास का एक अनिवार्य विषय हो जाता है। छः महीने की उम्र तक शिशु कौन सा कार्य करने में सक्षम होते हैं, क्या छोड़ करके? तो छः महीने उम्र तक के शिशु कौन सा कार्य सक्षम होते हैं, किसको छोड़ करके? तो ये उत्तर काफ़ी आसान है, इसे आप लॉजिक के थ्रू भी लगा सकते हैं। इसका उत्तर आप दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि पाँच से छः महीने का बच्चा हो जाता है तो वह क्या कर लेता है, इनमें से तीन काम वो कर लेता है और एक काम नहीं कर पाता है, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हम इसका आंसर ज़रूर इस पर कमेंट बॉक्स में पिन अप कर देंगे। आगे देखते हैं, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा और उत्तर कोशिश करिएगा आप दे पाएँ इसको। तो gender division is defined as, तो लिंग विभाजन को किसके रूप में परिभाषित किया गया है? तो पुरुष कर्मचारी महिला कर्मचारियों के बीच विभाजन कहलाता है जेंडर डिवीजन। पुरुष महिला के बीच जैविक अंतर, पुरुष से स्त्री अनुपात, या फिर समाज के भीतर पुरुष और महिलाओं की पदानुक्रम भूमिकाएँ। बिल्कुल दो है हायरार्किकल रोल्स है मेल्स और फीमेल्स के सोसाइटी में, उससे ही उस सोसाइटी का जेंडर डिवीजन शो होता है, डिफाइन होता है कि किसी समाज में किसी पद पर कितने महिलाओं और पुरुष हैं, रोल क्या है उनके, क्या क्या काम है उनके, उससे पता चल जाता है gender division in any society. आगे देखते हैं, यदि कोई विद्यार्थी कक्षा में गलत प्रश्न पूछता है, पूछता गलत प्रश्न पूछता है तो आप क्या करेंगे?
डांट देंगे विद्यार्थी को तो ये तो किसी भी प्रश्न का उत्तर नहीं होगा पूरी PEDAGOGY में। अन्य विद्यार्थी की मदद से प्रश्न को सही करेंगे, कर सकते हैं। गलती देकर उदाहरण बताएँगे, गलत प्रश्न के कारण उत्तर पर प्रभाव समझाएँगे। तो इसका जो उत्तर क्या होगा आपको अच्छे से समझना है। इसका सही उत्तर जो है कि उदाहरण देकर गलती बताएँगे। Will indicate the mistakes by giving example. यदि कोई गलत ऐसा प्रश्न पूछ देता है जो मतलब गलत है या गलत टाइप से पूछता है तो उदाहरण देकर गलती बताएँगे कि उसकी बेसिकली गलती कहाँ थी। बाकी डांटेंगे नहीं, ये सब बाकी कुछ नहीं करेंगे। आगे देखते हैं सूक्ष्म शिक्षण। ये आपने डीएलएड या जब डिप्लोमा किया होगा तब की होगी क्लास में, इंटर्नशिप में या क्लास में करी होगी माइक्रो टीचिंग। माइक्रो टीचिंग क्या कहलाती है? जब हम टीचिंग का एक डेमो करते हैं, लाइक एक स्टूडेंट, हम ही लोग एज अ स्टूडेंट बने हुए टीचर्स लोग बैठे हैं क्लास में और टीचर ही पढ़ा रहा है एक डेमो के फॉर्म में, तो उसको माइक्रो टीचिंग कहते हैं। और इंडियन में, इंडिया में 36 मिनट का ये माइक्रो टीचिंग चलती है। जैसे मैं बता दूँ, टीचिंग 6 मिनट की रहती है, फिर उसका फीडबैक चलता रहता है 6 मिनट तक। उसके बाद हम रीप्लान करने का भी टाइम मिल जाता है और फिर री टीचिंग चलती है और उसके बाद री फीडबैक होता है। तो रीप्लान के लिए 12 मिनट और ये, ये इसका भी जो ये पूरा जो छः छः मिनट का ये इधर हो जाता है, तो ये 12 और 12 और 12, ये टोटल 36 मिनट की ये माइक्रो टीचिंग कहलाती है। ये स्टैंडर्ड टाइम है इंडियंस के लिए, इंडियन टीचर्स के लिए, जब एक माइक्रो टीचिंग हम करते हैं किसी डेमो क्लास में। आगे देखते हैं विद्यार्थी का विकास किस पर निर्भर करता है। ये इतना इजी क्वेश्चन है पूरे PEDAGOGY का कि हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट पर काफ़ी आसान क्वेश्चन है। उपचारात्मक शिक्षण का आधार क्या है? बेसिक ऑफ रिमेडियल टीचिंग क्या है? तो व्यक्तिगत अंतर है, उपरोक्त सभी है, निदान है, छात्रों की कमजोरी है। तो रिमेडियल टीचर के आधार क्या है? डायग्नोस्टिक भी है, वीकनेस ऑफ स्टूडेंट भी है, तभी हमें ये अपन रिमेडियल टीचिंग करते हैं हम लोग। इंडिविजुअल डिफरेंस भी है, डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा होता है और जो बेसिकली नीड जो है वो फुलफिल नहीं कर पाता स्टूडेंट, तब भी हमें रिमेडियल टीचिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ दी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं कौन सा विकल्प अधिगम के संबंध में सही नहीं है। Which of the following option is not correct about learning. तो लर्निंग एक एडजस्टमेंट है, learning only acquisition of knowledge है, लर्निंग ही डेवलपमेंट है, या फिर लर्निंग एक क्या है, मैच्योरेशन है। इस प्रश्न का आपको उत्तर बताना है। तो चूँकि क्वेश्चन ध्यान से हम पढ़ें तो ये पूछा गया है कि संबंध में सही नहीं है, मतलब कौन सा कथन गदल, गलत है लर्निंग के बारे में। तो लर्निंग एक एडजस्टमेंट हो सकता है, सिर्फ ज्ञान की प्राप्ति है, तो ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 2 जो है गलत हो जाएगा। पूछा है कि कौन सा गलत है, अधिगम एक विकास है और मैच्योरेशन है, तो ये भी एक हिसाब से बाकी तीन जो ऑप्शन है, थ्री विकल्प ऑप्शन है वो करेक्ट है, बाकी एक इनकरेक्ट है।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एक शॉर्ट वीडियो थी, लेकिन इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ आपके रिवीजन के लिए क्वेश्चन रखे गए थे। आगे भी इसी तरह की वीडियोस आती रहेंगी और यदि आपको अच्छी लगती है इस तरह की वीडियोस, हमारी वीडियोस कंटिन्यू, हमारा जो ये प्रयास है वो आपको अच्छा लगता है तो आप वीडियोस को प्लीज़ प्लीज़ लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। टाइम टू टाइम आपको अपडेट मिलती रहेंगी। आने वाले समय में आपको और भी जो एग्ज़ाम है टीचिंग से रिलेटेड, बिहार टेट का एग्ज़ाम जो है आपने देखा होगा, बहुत बम्पर भर्तियाँ आई हुई हैं बिहार में और वहाँ पर एक रेजिडेंस भी नहीं मांगा है आपकी, किसी दूसरे स्टेट के आप निवासी हैं तो उसे आपको कम प्रायोरिटी मिलेगी, आपको भी फुल उसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा किसी भी आप स्टेट में हो। ज़रूर बिहार में आप अप्लाई करिएगा, क्योंकि सरकारी जॉब एक जॉब भी सरकारी होती है, चाहे वो किसी भी स्टेट की हो, उसे हासिल करना हमारा एक टारगेट ही रहेगा, ये रहता ही है, तो ज़रूर उसे अप्लाई करिए। और बाकी एग्जाम के भी आप प्रिपरेशन करें तो वीडियोस को देखते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much, thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में।